एक बार भगवान बुद्ध बिक्सा के लिए एक किसान के या पहुंचे तथा गुद्ध को बिक्सा के लिए आया देखकर किसान उपएक्सा से बोला सर्मन मैं हल जोता हूँ और तब खाता हूँ तुम्हें भी हल जोतना और बिजबोना चाहिए और तब खाना खाना चाहिए बुज्य ने कहा महराद मैं भी खेती ही करता हूँ इस पर किसान को जिग्यासा हुई और वह बोला मैं न तो तुम्हारे पास हल देखता हूँ, ना बैल और ना है खेती का इस्तल, तब आप कैसे कहते हैं कि आप भी खेती ही करते हो, आप करपिया अपनी खेती के समध में समझाईए, बुझ ने कहा, महारा, मेरे पास सरदा का बिज है, तब से रुपी वरसा और परजा कोई रसी है, इसमर्ती और जागुलता रुपी हलकी फाल और पैनी है, मैं वसन और करम में सेयत रहता हूँ, मैं अपने इस खेती को बेकार गास से मुक्त रखता हूँ, और आजन की फसल काट लेने तक प्रेत नसिल रहने वाला हूँ, एप्रमाज मेरा बैल है, जो बादा की खेती ही करता है, वह अपने करमों, अपने किये के कार्यों और अपनी विसारों की खेती करता है, और वह उसी भादी अपना प्रिणाम पाता है,